अगले वीडियो में आप सभी को स्वागत है और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Nokia 7 Plus से कैसे आप बहतरीन images capture कर सकते हैं इसमें जैसे के आपको पता ही होगा कुछ features and settings लेकिन इसमें ऐसे भी features and settings है अगर आप इसको अच्छी तरह से utilize करेंगे तो super every single time sharp images capture कर सकते हैं तो वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ अगर आप इस चैनल पर नए है तो subscribe करके बने रही है और like कीज़े इस वीडियो को share कीज़े अपने friends के साथ और browse करके देख सकते हैं आप मेरे चैनल पर बहुत ही बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियोस बनाए हूँ तो चले स्टार्ट करते हैं नोकिया 7 प्लेस से कैसे शूपर पिक्चर्स निकाले दोस्तों जैसे कि आप देख सकते ही यह है डिफॉल्ट कैमरे इंट्रफेस जस्ट कैमरा आइकन पर टैप करेंगे तो डिफॉल्ट ली यहीं पाएंगे आप इंट्रफेस को तो अभी इसको कैसे अच्छी तरह से उट्राइस करके बहुत यह अच्छा पिक्चर्स काप्च कर सकते हैं हम देखने वाले हैं तो देखें सबसे पहला कुछ ऐसे चीज़ है आपको पताई होगा तो वह एक्स्प्लेंट नहीं करूंगा तो जल्दी से यहां पर है आटो एंड ऑन है फॉर्सेवली आप आउन कर सकते हैं डाटो भी रख सकते हैं यह एच्टियार बेसिक करने में आप एच्डियार को जरूर यूज़ करके कैपचर कर सकते हैं ना कि सभी स्चवेशन में वेजे नहीं करना हैं सुर्फ और सिर्फ लैंडेस केप में और जहां पर आप डार्कर एरियास है श्याडोस ज्यादा हैं अगर महां पर बूस्ट आते हैं तो जरूर एच् तो इन पिक्चर है तो पिक्चर इन पिक्चर बेसिकली एक चोटा आएगा आपको कॉर्नर में तो वहां पर आपका क्यामरा है यह वह बड़ा फ्रेम में आपको मिलेगा तो ऐसे आप पिक्चर मॉड को यूज कर सकते बहुत ऑच्छा फेचर में कहूंगा क्योंकि मानलिज से अगर अपने फ्रेंस के साथ कहीं घुमने गए और आप भी उस फ्रेम में अगर कोई पिकचर खीच रहroe है उस अगर आप याना चाते हैं तो इसको एक बार टैप करेंगे तो यहां पर लाइब बोके हैं लेकिन लाइब बोके नोकिया में इतना भी अच्छी तरह से वर्क नहीं होता है देखे अभी डप सक्सेस करके बोल रहा है यहां पर सिंगल सब्जेक्ट फ्रेम में कुछ भी नहीं है लेकिन फिर भी वह डिटेक करके यहां पर फोकस करके डफ सक्सेस करके बोल रहा है तो इतना अछी तरह से इंपलिमेंट नहीं किया है इन्हों और जली क्रक्ता नहीं करता है तो dear कुछ इंप्लीमेंटेशन ठीक से नहीं है software upgrade देंगे तो बहुत ही अच्छा होगा नोकिया तो यहां पर लाइव बोके हैं बेसिकली डप्ट एफेक्ट है पोर ट्रेट ब्लर करने के लिए है तो आप कोई भी सब्जेक्ट को शार्थ बना के बैक्डरॉंड ब्लर कर सकते हैं लाइव बोके से वैसे आप इसको सब्सक्राइब कीजिए से शटर बटन को तो बिलकुल यहां पर आपको धेर सारे फीचर्स यानिकी अनलॉक होके आप आयसो को एक्सपोजर टाइम यानि शटर स्पीड को आटोबाइट बैलेंस को चेंज कर सकते हैं और कैसे यूज़ करें देखिए अभी स्टार्टिंग ऐसे डेलाइट इंकेंडेसेंड को अगर मान लीजिए अभी लोकेशन पर ठीक से अकुरेट कलर्स नहीं ले रहा है कैमरा तो आप बिलकुल वाइट बैलेंस को चेंज करके एक्सप्रिमेंट कर सकते हैं अगर ठीक से कलर देता है तो बिलकुल उसी पिक्चर को आप कुछ अगर फोकसिंग हंट हो रहा है नोकिया में अगर कैप्चर करते हैं ठीक से फोकस नहीं मिल रहा है जल्दी से आपको तो बिलकुल आप जल्दी से यहां पर मैनुल फोकस में आके ऐसे स्लाइडर को मूब करेंगे तो बिलकुल बिलकुल शार्प इमेजस आने लगें इसके बाद है आयसो तो आयसो बेसिकली आप आटो पर ही छोड़ दीजिए अच्छी तरह से काम करेगा लेकिन अगर कुछ आप शटर स्पीड यहां पर जो है उसको कॉम्पेंसेट करना चाहते हैं मान लीजिए अगर कुछ यहां पर सब्जेक्ट मुव हो रहा है और उसको करना चाहते हैं बिल्कुल शार्पी में चाहते हैं तो आपको बैसिकली शटर स्पीड को ज्यादा रखना है यानि कि वन बाइट विफिटी वन बाइफाइंडरेट ऐसे तो यहां पर नोकिया में वन बाइफाई प्यांड तक है सो बढ़ाना है आपको एसो करन पॉर हंड तो को बदल रहा है तो बिल्कुल फायदा नहीं तो आटो पर छोड़ दीजिए हमेशा तो यहां पर देखिए आल देखिए आप टू टू फोर सेकंड्स तक जाता है शटर स्पीड नोकिया सबन प्लस में तो आप कैसे स्मूथ और सिल्की वाटरफाल मुवमेंट्स जाते है तो फोर सेकंड्स टू सेकंड्स पर रखके ट्राइक करके देखिए और उसके साथ आयसो बिल्कुल मिनिममम रखना है हंट्रेड आयसो एंड अगर आप एक्सपोजर टाइम को फोर सेकंड्स वैसे रखेंगे बहुत ही अच्छा स्मूथ और सिल्की मुवमेंट्स आपको पिक्चर में मिलेगा लेकिन आपको बहुत ही बहुत ही स्टेडी रखना है अगर आप मोबाइल ट्राइपोड को यूज करेंगे तो बहुत ही फायदा होगा तो ऐसे आप इन चीजों को यूज कर सकते हैं अच्छी तरह से वैसे यहां पर एक चोटा सा प्लेस और मैनस है इसको टैप करके आसे होल्ड करेंगे तो कभी कभी क्या होता है कुछ डार्क एलिमेंट्स आ जाते हैं वर्ग्रोंड में जल्दी से उसको ब्राइट करने के लिए आप एक्सपोजर को प्लेस वन स्टॉप ले सकते है यानि कि आपको इसमेंगा ज्यादा नहीं करना है यहां पर देखिए जस्ट आप एक बड़ ऐसे टैप करेंगे तो यहां स्ट्राइप पर जाएंगे नेक्स्ट है तो पनवरामा है ही तो आप नोकिया 7 प्लस में हॉरिजॉंटल पनवरामा ले सकते हैं कुछ मॉबेल मैं सिख लेना पड़ता है लेकिन 7 प्लेस में बिल्कुल आपको wide angle का horizontal panorama मिलेगा तो just start करके press करके आप बिल्कुल move करते जाएं तो 360 degree panorama आपको मिलेगा automatically stitch होके तो ऐसे panorama को यूज़ करना है next important देखिए settings पर जाना है यहाँ तो settings पर जाएंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसे settings है for example grid lines इसको हमेशा आप on करके रखिए third rule follow करने के लिए rule of thirds follow करने के लिए बहुत ही अच्छा होगा grid lines basically यहाँ पर जैसे कि आप lines देख रहे हैं उसको use करके आप horizontal level पर अच्छी तरह से professional level का capture कर सकते है image यानि कि आपको weird angle ऐसे उल्टा बल्टा कुछ नहीं होगा बिल्कुल straight across the board यहाँ पर horizontal images आपको जरूर मिलेगा तो ऐसे grid line को use करना है next देखें यहाँ पर shutter sound है अगर click करते हैं sound आता है click का तो उसको अगर remove करना चाहते हैं दिसेबल कर सकते हैं वैसे watermark है watermark को unfortunately आप चेंज नहीं कर सकते हैं सिर्फ Nokia size and weather location info आता है तो बस उतना ही watermark वैसे mirror photos अगर flipped images आता है front camera से खीचते वक्त तो इसको अप off and on करके देखिए कि कैसे turn होता है images वैसे location tag अगर GPS enable करना चाहते हैं आप बताना चाहते हैं कि मैंने picture यहां पर लिया था तो आप location को भी on करके tag कर सकते हैं यहां से वैसे ही resolution देखें यहां पर यहां से change कर सकते है 12 megapixel 4-3 aspect ratio से आप 8 Megapixel 4-3 aspect ratio को ले सकते हैं या फिर 16-9 aspect ratio 8 Megapixel है जिहां यहां पर 8 Megapixel इसलिए कि 16-9 में वो downgrade कर देगा image size को full resolution images नहीं मिलेगा unfortunately even 18-9 full screen का लेंगे तो भी 8 Megapixel में capture होगा यह ध्यान में रखना है हमेशा 12 Megapixel में लीजिए ताकि full resolution display आपको मिल सकता है तो इतने सारे settings है Nokia 7 Plus से hopefully आपको इसमें से कुछ information मिला होगा वैसे ही यहां पर video camera का है एक बार tap करता हो तो video mode में आप slow motion time lapse सभी खीच सकते हैं जस्ट आप यहां पर 3 steps पर जाएंगे तो slow motion है full HD का 120 fps slow motion है इसमें तो बिल्कुल capture कर सकते है time lapse का setting भी है वैसे ही video mode and even यहां पर settings पर जाएंगे तो आप resolution यहां से change कर सकते है full HD 4K भी आप ले सकते है ultra HD तो वैसे आप यहां से resolution को change कर सकते है even full 18.9 frame में full HD capture कर सकते हैं यहां पर है तो उसको जैसे depending on situation रहता है वैसे आप change करके जरूर वीडियो ले सकते है वैसे एक interesting चीज है यहां पर Nokia 7 Plus में क्यूंकि इसमें Ozo audio quality है बिल्कुल बहुत भी बहतरीन audio quality तो उसके लिए यहां पर surround, front and rear तीनो microphone का setting है तो for example अगर vlogging कर रहे है आप तो सामने camera वाला का ही सिर्फ microphone activate करना चाहते है तो just front पर tap कर सकते है even आप record करते वक्त भी इस चीज को बदल सकते है rare microphone अगर कुछ persons बात कर रहे है उसका आप microphone में record करने चाहते है तो rare surround तो surrounding sounds भी आपको involve होके video recording में मिलेगा तो ऐसे आप change कर सकते है बिल्कुल live broadcast भी कर सकते है login करके account को तो इतने सारे धेर सारे options है Nokia 7 Plus में hopefully इससे कुछ information मिला होगा आपको लाइक ठोके इस वीडियो को सब्सक्राइब करके बने रही है मिलता हूँ अगली वीडियो में दुस्तों तब तक के लिए टेकर अपना बाइबाए